यार अख्मानिम, बहुत बहुत शुक्तिया सबके आने के, मैं तो सोच आज लोग कम होगे, भर गया, दस मिनिट में, फिछला लेक्चर सुना जो मैंने इसलामबास दिया से, लंडन से भी दिया थे, लंडन से भी दिया थे, तो जी अब इंशालला अनॉंस्मेंट बाद में करूंगा पहले आज बहुत सारे सवाल आते हैं, एक साहब है जो उर्दू स्क्रिप्ट में भेजते हैं सवाल मुझे, अच्छी बात है, मैं पढ़ने महासानी होती है, मगर वो बहुत ज्यादा सवाल भेजते हैं, तो उनके ही सवाल हैं, बड़ मैं कोशिच करता हूँ, न आक की फितरत का जलाना, अगर आप अपनी मर्सी से आक की तरफ जाएं तो वह आपको जला देगी, इसमें आक का कोई वसूर नहीं है, तो अल्ला ताला तो गफूर और रहीम है, अलबता जो उसके कमानीन हैं, वो बड़े सक्त हैं, अगर वो कमानीन सक्त ना होता तो काइन आपनी वजूद खो बैठती, एक लम्य में खत्म हो जाती है, और उसूलों में एक उसूल है, कि हर अमल का एक रद्ध अमल है, इनसान बीच बोलता है, टिमाटर का तो टिमाटर मिलता है, उसे आलू नहीं मिलता है, तो जो शक्स फिर बीच बोलता है, कांटों का उसे जाता की, तो अगर को इस्तेमाल करकर इस नतीजे पर नहीं पहुंचते कि इस काइना तो कोई खालिक है, कोई मालिक है, और उस पर एमान नहीं लाते, तो उसकी वहीं मिसाल होगी, कि जो आपकी तरफ खुद बोलता है, उसे कोई नहीं रोख सकते, तो आल्ला की रहमानियत उसका गफूर होना, वो उन लोगों के लिए है जो सीरे रास्ते हैं, अब इसके पीछे गोर बहुत बड़ा एक फलस्फ़ा है, कि फिर उन लोगों का क्या होगा, अब आप सोचें कि कोई चीज आच में डालती जाए, वो बजाय जलकर राख हो जाता है, मगर वो राख भी है, राख का अपना एक वजूद है, और अगर राख बजाय खतम हो जाए, तो फिर भी एक चीज उसके रहती है, वो रहता है, मॉलिक्यून लेवल, फिर अटॉमिक लेवल रहता है, वो अनर्जी में, तो अनर्जी तो मौजूद रहती है, अब फिर अल्ला की रहमत होगी, तो अनर्जी तो अनल्ला उनको फिर शायद माफ कर दे कुछ, अर्सा हम जहन में अर्सा करते हैं, अल्ला के नजदीक माहो साल अलगे, हमारे नजदीक माहो साल अलगे, क्यों कुरान में जब जिकर होता है, जन्नत का, तो अनल्ला कहता है, हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे, मगर जानना में टई जगा हमेशा हमेशा के लिए जिकर नहीं है तो शायद ये उसकी रह्मानियत है कि वो माफ कर दे और वो लोग जो है वो फिर कुछ सिल्सला ऐसा हो बाहराल कुछ बात नहीं समझ नहीं आते बैठे प्लीस कम फैवसी अच्छा जी अर्दू सवाग पहले क चाहता है तो मगर बड़ा हैतियास से बताना पड़ता है एक साब ने लिखा है असलाम अलेकूं मैं अक्सर यह कहता हूं कि पढ़ाई के बद बच्चे जो है अगर आपका बच्चा पढ़ाई मेंटरस नहीं लेता या उसका माइंड इतना काम नहीं करता तो बैक्ग्राउ होता है कि जब इनसानी जहन म्यूजिक सुनता है तो उसका राइट ब्रेंड हैमिस्फेर एक्टिव होता है और जितनी भी हमारी पढ़ाई है वो लेफ ब्रेंड पढ़ाई है सारी लेफ ब्रेंड की बढ़ाई है तो लेफ ब्रेंड जब ठकने लगता है और राइट ब्रे करने के लिए हल्की सी म्यूजिक होनी चाहिए या फिर दूसरा तरीका है जैसे में अपने अली उमुर्तिजा बच्छों के लिए किया थे हर 20-25-30 मिनिट के बाद ब्रेक पांच मिनिट की ब्रेक उठो फ्रीज में जाके पानी पियो एक कमरा था जिसमें खाली कमरा रखा था में उसमें स्कॉच कहलते हैं दोनों स्कॉच कहलते हैं दोनों ऐसी 10-15 मिनिट के लिए फिर आके वापिस बैट रहा है अच्छा यह बड़ी अजीब गरीब चीज है कि 20-25 मिनिट के बाद आपका कॉंसेंट्रेक्शन स्पैन कम हो जाते हैं अब 25 मिनिट के बाद आप 25 मिनिट से ज्यादा अनमत रखो ब्रेक दो 10 मिनिट का अगर दे सकते हो पांच मिनिट का दे दो बच्चे की फिजियोलिजी चेंज हो नि कुर्सी पे बैटा बच्चा उठ खड़ा हुआ दो चार कदम चले फिर वापीस बैठे तो फिर दो चार पांच मिनिट के बाद फि वर्मस्ता चार का और हमारे बहुत सारे ऐसे साइनशान मुसल्मान गुजरे थे व्यर्मों भून जाइनजिक के प। किसका जवाब है कि साइन्सटाइल ole Запांच मुजायट और ये तमाम जो बड़ को बड़े गशाते थे मरु मुजिक शुनते खे गलत मुजिक दोर कर उस से बहुत करीब रहते हैं आज उपित्रस से दूर चले हमारे घर बने हैं सिमेंट के पहले घर बनते थे पफ्थर की पफर जमीन से निकलता है सिमेट केमिकल से बनती है तो हमारे घरों में आपकर पौदे हैं ना कुछ से मिलेगी history एक अपर कुछर है बहुत कुछे फितरत बहुत करीब है आप इंसान फितरत से बड़करीब है तो उस दौर के जो लोग ते वो फितरत से बड़करीब है उनकी जिंदगिया बड़ी difference लावने हैं वो लोग उतना बैठना खाना पीना सारा प्योर्स हर की शीज़े होती थी तो stress जिन्दगी में कम से कम था बता रही है था stress जब जिन्दगी में ज्यादा होगा तो किसी किसमता काम करने में problem होगी तब background music की में बात करते हैं अगर आपकी जिन्दगी stress फ्रीर तो फिर आपको जरूरत नहीं कभी आप stress में हो तो कारी अब्दुलबासित की सुरह रह्मान के किलावत सुने तो आपको किसी औरी दुनिया में ले जाते हैं एक और ही dimension में आपका शहूर जाता है क्या आवाज है क्या क्या उसमें उसमें जजबात आते हैं उसमने में तो ऐसी कई शीज़ आप सुन सकते हैं अब जो लोग नहीं सुनते हैं वो music सुने बर music वो ना हो जिसमें अलफाज हो music को हो जिसमें एक rhythm हो और किसी instrument का music मेरे पास कल कुछ पेशन्ट आया तो उनमें से एक को मैंने recommend किया रात को सोते बड़ बच्चे के लिए Mozart या बेटो हेवन के symphony लगा दो हलकी आवाज में बच्चा सोता रहा एवेंचुली आइस्ता इस्ता उसके अंदर घुसा है बच्चे में या बहुत hyper activity के वो काम होगा क्योंकि उसकी नीम की quality बहुत डिफिर्ट हो दूसरा सवाल हाद दर्द गम खास तूर पर बिमारी अला पात की तरफ से होती है तो इस इन्सान जो अम्मरी इस दुनिया में करता उसका अमल का रद्ध अमल वता है I know no क्या कहना चाहरे है अचा एक चीस्ता जहन में आप इठा दे इन यह बहुत जरूरी है, हमने शवुर को अपने विदार करने के लिए बड़ा जरूरी है कि Allah आपको बिमारी नहीं देता Allah आपको दुख नहीं देता Allah हमें घम नहीं देता मौला कहिनात का बड़ा फुश्बूरत कॉल है और वो यह है कि इनसान दुख नहीं देते, इनसान से वाबस्ता तवक्वाद दुख देती, तो पहली दुख जो सबसे बड़ा आपको जिन्दगी में आपको मिलता है, वो आपकी एक्सपेक्टेशन है, आप जो तवक्वाद वाबस्ता करती है लोगों से, उससे आपको तकलीफ होती है, त आप कितना चलते हैं, आप अपने आपको खुद बिमार करते हैं, आज एक बड़ी इंट्रेस्टिंग डॉक्यूमेंटरी मेरे पास आई, एक साइंस दान की, और उसमें उसने इक बात बताई बड़ी इंट्रेस्टिंग किस तरह ये जो दवायां हम खाते हैं, वो दवायां तेन फीसद लोगों को खीक करते हैं, तेज फीसद लोगों को बिमार करते हैं, मजिद, साइड अफेक, जिसको कहते हैं, तो उससे पूछा गया कि क्या वज़ा है जो तीन परसेंट खीक होते हैं, बाकी वैसे भी वैसे भी शेक हो जाते हैं, तो एक बड़ाJimč्हाइप कां पर आपको यकीन देला जाए कि दुनिया की बहतरीन गोली है इसमें बड़ी रिसर्च हुई है और आप ठीक हो जाएंगे आपका जो बिलीफ सिस्टम है वो इतना पावरफुल है कि अगर उसमें बात समा जाए तो आपकी पूरी फिजियालोजी आपकी पूरी नियरॉलोजी कि कंप्लीटली कंट्रोल करता आपका विलीफ सिस्टम यही चेंज कर दियता है अब इंसान बीमार होताँ उसके अपनी हरकोतों की विज़े से लनकी विज़ेसे नहीं होता है वो तो आपको इखै करा अज़िए है मगर आप शिफा और बीमारी का निजाम समझे क्या है पैदा हो जाए इनसान बिमार हो जाता है दोनु सुरत में अल्ला की रहमत है कि उसने एक निजाम रखा इंसानी जिसम उसे कहते हैं कुवत-ए----- इम्यून सिस्टम ये इम्यून सिस्टम क्या करता है बाहर से जब को जरासिम आता है उसको रोपता है उससे लड़ता है उसको फ़तम करता है जिसम में कही नुक्स पैदा होता है आपकी इम्यून सिस्टम ठीक करती है उसको ये अल्ला की तरफ से निलावा है हर लमें हमारे च से खराब करते हैं अपनी हरकतों की बिजासे यह वीक कम होता है सबसे पहले स्ट्रेस जितना जिंदगी में स्ट्रेस होगा इम्यून सिस्टम इतनी वीक होगी जितना इंसान खुश रहेगा इतनी इम्यून सिस्टम उसकी ताकत भरोगा अब फिर ला की ज़फ से एक स्टम में वो होता है तो वो खुश रहता है कम होगा तो भी खुश तब ही भी खुश क्योंके वो मुतमईन है इसी तो नफसे मुतमईना कहते हैं खुश होगा हर च्छुटी चीज़ पर आप देखे हमारी जिंदग्यों में हमारे पास एक अच्छी गाड़िया में उस कर दो लुष कर दो पुर्णोल, जाचल झाल, प्टाल, जोग्गने पुर्णोल, पुर्णोल प्रूम के समय है। प्रूम के समय हो सचार्ग उसके समय हूए कर दो, और दढका है की तारी है की तारी गड़ी है की तारी हुआ है तो यह जो उसकी रहमत है वो निजान इंसान में बहुत है अपने आख से बर्बाद करते हो फिर कहते हो बिमार हो गया है हाँ मौत के लिए बिमारी बहाना है बिमारी से मुराद नुक्स हो जाए कोई भी नुक्स हो जाए तो इनसान मर जाता है और मरना सबने है तो बगएर बिमार हुए इनसान नहीं मर सकता मगर बगएर बिमारी के इनसान नहीं मर सकता मगर अगर मौत नहीं है तो फिर इनसान को सहतमन रहना चाहिए एक साइंसी तैकी की उन्होंने का कि अगर हम यूमन सेल को दो चीजें फरहाम कर दें एक उसको घिजा दे दें और दूसरा उसका निकासी का इंतिजा मगरम कर दें तो वो सेल सौ साल से ज्यादा जिन्दा रह सकता है आज बजाए तो जिन्दगी आपकी है उसमें quality of life का सत्याना सो आज सब कुछ होते वे सुकून नहीं है इनसाना एक दिन के लिए mobile phone बंद हो जाए लोग परिशान हो जाते हैं यह वाई-फाई बंद हो जाए परिशान हो जाते कितनी चीज़े केबल चला गया TV का परिशान एक दिन कुछ साल पहले की बात है मै आपने घर पे गया तो केबल चला गया तो पहली दफा मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे घर के दरो दिवाग मुसे बातें का है क्योंकि कोई आवाज नहीं थी तो जब आवाज ना हो तो आप वो आवाज सुनते हैं जो बजार नहीं सुनाई दे और फिर मैं अपने घरवालों के साथ बैठा मुझे हरत हुई मैंने का टीवी नहीं है कितना सुकून है तो अब टीवी के बगार जिंदगी नहीं गुजर सकते हैं जो फूट पांड़ा इस्तेमाल करते हैं जो लोग अगर वो खराब हो जा एक तो परेशान तो खाना कैसे मंगवाए तो अब देखे जि और चीजों से अटैश्मा अगर कभी प्रॉब्लम आ जाए तो जिंदगी गुजर सकती है आपकी तो बहुत ज्यादा अटैश्मेंट ना करें इवन ये सब चीजों से बहुत ज्यादा अटैश्मा अच्छा ये सवाल जो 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 बेजा थे डेरा गाजी खान से बेजा था है अहमत साब नेक्स सवाल जो हमारा है वो इंटरेस्टींग है कि मेरा सवाल ये है کہ युसा अजार आ जाए किसी नाजाईस बात पर तो कैसे जब्धिआ जाए जब हम गुसा पी जाएंगे तो एक उसूली बात है गुसा हमारी से दर्बात करेगा लेकिन जब गुसा निकालेंगे तो इखलाकियात से बाहर हो जाते हैं क्या क्या है इन्होंने का किसी की नाजाई इस बात पर आपको गुसा आ जाए तो अगर जब्द करते हैं तो सिस्टम को नुक्सान कहुंचता है निकालते हैं तो एक राकियात के खिलाफ है तो क्या राकियात है इग्यादान भी करीब के सुन लेते हैं झालते हैं तो एक राकियात है झालते हैं तो एक राकियात है अभी एक अपनी जिन्दगी में एक उसूर को समझने हैं हम में से हर एक शक्स की दुनिया अलगा है हमारी अपनी एक दुनिया है जिसमें हम रहते हैं इस दुनिया के अंदर हमारी पसंद ना पसंद हमारे नजरियात हमारे अक्टाइब हमारी सोच कि तमाम चीजों से हमारी दुनिया बनते हैं अग्रेजी में एक प्री सब्पोजिशन यूस करते हैं इनलपी में नाजाइज है उसके लिए नाजाइज है उसके लिए नाजाइज नहीं ना उसके लिए तो वो सही बात है आपके लिए नाजाइज है इससी तरह आपकी कोई बात जो आप समझते है जाइज है उसके लिए नाजाइज होगी तो जब कोई शक्स आपसे कोई ऐसी बात करता है जो आपके लिए नाजाइज है तो एक लम्मे के लिए सोचे खुसा के हवाले से कह रहा हूँ कोई पीना भी बुरा है निकालना भी बुरा है तो उसको तरीका क्या उस्ता उसका तरीका यह है कि आप इस बात को समझें कि वो शथ जो कह रहा है वो अपनी तॉर पर सही है मेरे लिए ना जाई जाहें है जब यह अंडरिस्टेंडिंग इनसान में पैदा हो जाए कि उसकी दुनिया लगे मेरी दुनिया वो अपनी दुनिया से मुझे बात कर रहा है, मैं अपनी दुनिया से उससे देख रहा हूं, तो यह हो नहीं सकता, कि दोनों एक पेश पर वो एक बराबर हो नहीं सकता, तो यहां भी अंडिस्टेंडिक आती है, तो घुसा को कंट्रोल करना आसान हो जाती है, लग कंट्रोल से क्या मुझें है, कंट्रोल से मेरी मुझें है, कि वे बड़ा खुबसूरत एंअलेजिया एक समझाने की इस्तिमूलिस यह रिस्पोन्स, स्तिमूलिस का मतलब है किसी जख से कुछ कहा, या भाइर से कुछ आया रहा है, चाहे वो नजारा हो, चाहे वो आवाज हो, जुमले पे, कोई भू हो, कोई जाइका हो, किसी ने चुआ आपको, तो आपको पास की स्टिमॉलस आता है बेरोन दुनिया से, और आपका एक रियाक्शन होता है, जिसे हम कहते हैं, रिस्पॉंस, अब इस रिस्पॉंस और स्टिमॉलस के दर्मयार एक चॉइस होती है, हमेशा सिखाते हैं, दिर इस अलवेज ए चॉइस, चॉइस और हाव यू हमें इसी भी सिचॉइशन में एक चॉइस है हमारे पास, मिनिमिन, कैसे रिस्पॉंड करें, अब जब हम यह सोचते हैं, कि मेरे पास चॉइस है, तो आप हमारे पास दो चॉइस आती है, क्या मैं उसे डाटू, उसके साथ बत्तमीजी करो, या उसकी तरह मुस्कुरा हुआ अब इन दोनुट चॉइस में से एक चॉइस कर ले, पहले तो आपको यह पत्ते ले कि आपके पास चॉइस है, प्रॉब्लम यह होता है, कि हम कंडिशन हो चुके हैं, हमारे सारा रिस्पॉंस कंडिशन हो चुके हैं, इस हाद दो आपको, यकसर मैं बेरोक्रेट को सिखाता रात को आप घर पहुंचे, शादी शुदा अफराद है न, और लेट पहुंचे, और बेगम ने दर्वाजा खोला, अचा बेगम को पता है कि आपने क्या भाहना करना है, तो कहीं कि फिर लेट आए, और आपका वही जुम्ला होगा, तुमारे बच्चों के लिए तो सब करता हूँ, यह जो आपका रिस्पॉंस से बेगम के लिए स्टिमुलिस बनता है, जब उसे स्टिमुलिस बनता है, तो वह रिस्पॉंड करती है, फिर वह रिस्पॉंस आपका स्टिमुलिस बनता है, आप रिस्पॉंड करते हो, इसे कहते हैं लूप, कम्मुनिकेशन का एक fix reactions आप लोगों के suppose करो आप अपना reaction चेंज करते बेगम कहती फिर देर से आए परको बेगम जब तक मैं गर से बाहर रहता हूँ न तुम्हें याद करता हूँ तुम मुझे याद आता है अच्छा बेगम expect नहीं कर रही है यह response चुके वो response expect नहीं कर रही तो यह नया stimulus उसको मिला उसको respond करने में वक्त लगेगा चुके वक्त लगेगा तो आपके पास एक space आजाती है जहाँ आप अपनी बेगम को नरम कर सकते हो माइल कर सकते हो समझा सकते हो और मामला लडाई तक ना पहुंचा यह बड़ी interesting strategy बता रहा है यह communication की बहुत जबर्द strategy है अपना response चेंज करो जब response चेंज करोगे तो आपका response उसके लिए stimulus बन गया वो stimulus के लिए तयार नहीं है क्योंकि आप तो लड़ते हो जब वो कहती ही क्यों लेटा है दूसरी चीज़ जो बड़ी important है अगर हम थोड़ा सा फलस्फे में भी जाए और psychology में भी जाए इनसान को घुसा आता क्यों है क्योंकि बात उसकी मर्जी के खिलाफ होती है तो यह मर्जी का तालुक किस चीज़ से इनसान के अना से अना की सबसे बड़ी तुराग जो है न वो उसकी पसंद है और ना पसंद है जितनी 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 अपनी मर्जी, अपनी खाहिशात, अपनी पसंद, अपनी नापसंद, तमाम की तमाम अल्ला के सुकूत कर दे, सरेंडर, जैसे वो सरेंडर करेगा वो आज़ा होती, तो कि उसकी अना जो हो खतम हो जाती है, जो वो टोटल सरेंडर पर आगा, सरेंडर करने वाला शक्त, जब जब आगनी शरेंडर करता है, तो उसके अपनी को मर्जी नहीं होती, तो कि जो काबिस वोज जो जाहे वो करवा है, जो सरेंडर करता है, जो सबसे बड़ी चीज़ है, सरेंडर तु दे विल अपसिल, और सभमिट तु दे विल अपसिल, अच्छा जी, नेक्स्ट अब I wish I could have joined your satsang weekly, but I am far away from Karachi and residing in New York, USA. My question regarding your internet healing that you provide or send via internet is 1. Do you recite any verses in your heart while sending healing vibes? Yes, I do recite. 2. Do you think a person or persons can heal just by receiving this vibe via internet? 2. Do you want to do it? In the world, the all kinds of treatments are happening with all vibrations, waves, energy. When you are coming, you will have all the energy medicines. Antibiotics will not be done. The homeopathic is completely based on the energy medicine. So, I hope that any person, when we do healing, when we do healing, when we do healing, we will be totally focused and receive healing. So, yes, healing can be done. And the most important thing is prayer. People do not heal. People do not heal. There is no distance in prayer. There is a vibration in prayer. So, we can also use the recorded session for healing. No. I know that hectic USMA has written it. मगर एक दफ़ा लाइफ सेशन खतम होगया फिर हीलिंग का ज्यादा फाइदा नहीं होगा मैंने इनको लिख दिया कहता है प्लीज डू लेट मी नो इट पूट भी हो हैनी हेल्प यह कीप अप तो गुट वर्फ थैंक यू वेरी मज़ साथ ना मुझे नहीं पता जो भी आपी महरवाणी अच्छा दूसरा क्वेस्चन रोमन में है अच्छा एक और रिट्वेस्ट अब तो नया पाकिस्तान बंग रहे हैं चीजे नहीं नहीं हो रही हैं तो हम भी क्यों नहीं चेंज होते हैं एक मेसिज जाता है फला वर्क्शöp कराची में हो रहा है कुछ दिर बादे वाहार से एक जवाब सवलाता है कि जब लहूर में कब होगे जब कराची की इन्फोमेशन आपको दे रहे तो लाहूर में जब होगा वो भी इन्फोमेशन आपको देंगे अच्छा फिर फ्लायर जा रहा है पाकिताब एनलपी का अपने फ्लायर मिला होगा आपको उसमें तमाम चीज़े लिखिये टेलिफोन नंबर कॉंटेक्ट जिससे करना है बात करना है लिखा है ना अब वहां से चार से पांच पैसे जिज़ आ गए फीस कितनी है कहा होगा भाई यह फ्लायर पढ़ो वह और से ब्रोचर में क्या लिखा है उसको कॉल करो वह जवाब देगा आपको उसको रखा क्यों है जवाब देने के लिए हम अभी तक नहीं समझते हैं अभी तक नहीं समझते हैं और पाल्स करते हैं और फिर जैसे मैं डांटता हूँ ना मेसिज पर कहते हैं वह गलती सो गलती से मेरी कॉल क्यों मिल जाते हैं एनिवे आई विश हम चेंज हो मेरा question बहुत अजीब सा है यह किसे ने लिका है मैं जब भी आँखे बंद करके गहराई से अल्ला को याद करती हूँ तो मेरे सामने बहुत ही बेहूदा और गंदे images आते हैं मैं अल्ला से बहुत तोबा भी की है मैं पागर हो गई हूँ बहुत सक्त परिशान हूँ प्लीज मेरी help करें इस चीज से कैसे बचा जाए थर्दे लेक्चर में इसका जवाब ज़ूर देना हला कि इनके question का time नहीं था भी पीछे था काफी मगर यहाला दिन की खराब है तो मैंने का इसको मैं पहले ले आता हूँ हम आज जवाब दोगी एक उसूल याद रखें जो चीज आपके जहन में है और अगर वो बुरी है तो आपको सजा नहीं जाए मगर जहन में कोई अच्छी चीज है आपके अच्छा गुमान है तो अजर वे यह उसकी रहमत है अच्छा उसने बनाया हमें वो जानता है कि हम स्टार्ट ही नेगेटिव से होते हैं तो उसने कलमा भी तो नेगेटिव पढ़ाया ना ला इलाह इलाला नहीं कोई खुदा सिवा इला के तो उसने बनाया और हमें समझा है कि नेगेटिविटी कुमारे साथ होगी एक रिसर्च थी बड़ी इंट्रेस्टिंग कि लोग जब सुबा उठते हैं तो अक्सर वो ये सोचते हैं कि कल क्या हुआ था कल क्या होगा यानि 70% लोग माजी में रहते हैं और 70% माजी से नेगेटिविटी लेके आता है 70% पीपल लेव इन दे पास्ट और थाट्स दे थाव इस 70% नेगेटिव ये रिसर्च है इसलिए कभी उठते दिल नी चाहता है दफ्तर नी जाता रहे फिर जाना है फिर ट्राफिक होगी फिर बॉस का सामना होगा इस सारा पास्ट है क्योंकि आप एक्स्पिरिंस कर चुके है स्कूल में फिर वही होगा कौन रोज रोज सुबर स्कूल जाए इस ओल पास्ट तो अगर आपके जहन में बुरे ख्याल आते हैं तो इसमें आपका अपना जाती तोर पर कोई कुसूर नहीं वैसे देख बिमारी उसे कहते हैं अपसेसिव कंपलसिव थिंकिंग डिसॉर्डर तो अगर यह ज्यादा हो तो किसी महारे नफसियात को दिखाईए और इसमें हमारे जो इस रीजन के लोग हैं इस्पेशली मुसल्मान उनके जब नेगटिव थौट्स आते हैं तो उनको इस किसम के ख्यालात आते हैं यह आगे जाके OCD में कनवर्ट हो जाएगा डिसॉर्डर में तब्दील हो जाएगा बेहवियर होगा एक चीज तो यह आद रखे हो कि अगर अंदर कोई चीज बुराई है और आपके जबान से नहीं निकलती आपके हातों से इजार नहीं होता तो कोई सजा नहीं है अगर अगर कोई अच्छा थौट है आपका दूसरों के लिए है तो अल्ला उसकी अजर आपके और इसकी एक और इंट्रेस्टिंग मिसाल बता हो आप नमास पढ़ते हैं जो लोग नमास पढ़ते हैं बारकाईदिगी से अच्छी बात पढ़नी चाहिए नमास नहीं छोड़नी चाहिए बहुत जरूरी है नमास पढ़ो भी और काइन भी करो सिर्फ पढ़ो मत काइन भी करो उसको अपलाई करो जिन्दगी जब आप वजू करते हैं वजू करके आप बाहर आते हैं तो हम कहते हैं हम पाथ हो हमारे जिसम में कोई निजासत जिसम पर निजासत नहीं है मगर अंदर तो नजासत है न आप कितना भी नहाले कितना ही व्जू कर ले जिसम के अंदर तो गिलाज़त होती है के नहीं होती आपके बलेडर में और बाल में कुछ नकुछ तो रह जाता है मगर फिल भी नमाज हो सकते हैं क्योंकि वो अंदर है तो जो चीज इंसान के अंदर हो और उसका इजार ना हो बाहर निकले ना हो तब तक पाक है कुरान has very special place in my heart but people use them as a tool to do injustice my question is इस अल्ला ये English इन की I see but it's okay do justice in this world or here after or they may have been forgiven by Allah समझ भागी ये इन्होंने कुछ शिकार किसी शक्स ने कुरान पे हाथ रखकर उनसे एक एहद किया था या वादा किया था कि मैं ये हरकत फिर नहीं करूंगा और उस बात को छे साल हो गए या मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा मेरे खाल में यही बात है और उसने छोड़ दिया तो अब इनका कहना ये है कि जो लोग कुरान पे हाथ रखकर कसम खाते हैं और अपनी कसम को पुरानी करते हैं अपने एहद को पुरानी करते हैं अल्ला उनको सजा क्यूं नहीं देता कुकि इसको अभी तक नहीं मिली अच्या पहली चीज़ तो यह सजा को हम च्या समझते हैं आस्मान गिर पड़ेगा चछद गिर जाएगी वही सजा है जिसको कैंसर होती है उससे पूछे उसकी क्या जिन्दगी होती है वो बहुत बड़ा अजाब है उसके लिए कोई शक्स जिसके पास बेताशा दौलत हो मगर इसको ऐसी बिमारी है वो सही हर खाना ना कह सके उसके लिए बहुत बड़ा अजाब है तो अजाब तो बहुत किसम के होते हैं मुझे और आपको नजर नहीं आए मेंगे से मेंगा विस्तर और आपको नीम नाए जैनेक्स लेनी पड़े वो सबसे बड़ा अजाब है उसके लिए आप अपने पैरों पे नहीं चल सकते दूसरों के मौताज है बहुत बड़ा अजाब हो तो अजाब तो बहुत किसम के होते में नज़र नहीं आए कुद्रत के कानून को कभी क्वेश्चन मत करना क्योंकि आपको नहीं पता वो कानून किस तरह काम करता मुझे और आपको नहीं पता कि कई दफ़ा हम कहते हैं जलजला आया बड़े बेगुना मारे गए उनको मरना था इस जलजले में इस आजसे में अभी कैलिफोनिया में बड़ी आगे लगी में सुना है और कुछ कि इंदेगा फ्रांस में बारिश विजिलिंड में इतनी बारिश भी परिशान है फ्रांस पर प्यूबी है इतनी भी टिक्नोलोजिकली आप एड़्वांस कर ने कुजरत के सामने हप नहीं जी सकते हैं एक हवा का भवार आता है हिला देता है अमेरिका को पूर की तो एक चीज़ याद रखें यह उस ने किया किया कुरान पर और उसके बाद उसने तोड़ दिया अब हमें नहीं पता उसकी जिंदगी में क्या परेशानी मसाइले क्य भीमारी मगर इतना याद रखना कि होगी जरूर आप लोगों ने जिन लोगों ने फोर डैमेंशन किया है सब नहीं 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 क्या होगा उसमें हम ब्लाइंड स्पॉट की एक बात करते हैं कि जब इनसान कोई गलत काम करता है तो एक ब्लाइंड स्पॉट उसकी जाने के लिए यह ब्लाइंड इसलिए है कि आपको नजर नहीं है तो ब्लाइंड स्पॉट आगे इंशालला हम उसको मजीद तरीके से बताएंगे जब नेक्स वरक्शोप होगा अब यह जो ब्लाइंड स्पॉट बनता है यह ब्लाइंड स्पॉट है क्या आप कहते हैं कार जो ड्रेवल करता है और आपकी जिन्दगी में इस तरह आता कि आप सोच नी सकते हैं आप देखें जो दुनिया में ऐसे लोग हैं जो दूसरों को दोका देते हैं उनको भी धोका मिलता है मिलता ही मिलता है आज नहीं को परस मिलेगा तो जिसने सवाल किया है एक बात आपको बता दो आपका काम नहीं है कि ये सोचे गो उसको सजा मिली है क्यों इसको सजा मिलेगी विकॉस ये कानून इंक पदरत है उसको सजा मिلي और बैतर है यहां ना मिले आखर इस किसे था बड़ी खतरनाक है तो माफा माफी हो सकती है वाफनी होगी हो सके तो आप इसे माफ कर दॉद लाखिने आप जो बंडी भी इताना एक सोच आप कै इसने मरे साथ दिया इताना वो एक बंदन है उस तोड़ दे उसको माफ करते हो से मौभबत और नफरत में एक चीज कॉमन है और वो है अटेश्ट में जिससे आप प्यार करते हैं उससे भी आप अटेश्ट होते हैं जिससे आप नफरत करते हैं उससे भी आप अटेश्ट होते हैं वो आपके जहन में सवार होता है नफरत जिससे आप करते हर लवे तो बेस्ट है इस बंदल को तोड़ दें उसको माफ करतें छोड़ दें आप आज़ाद हो जाएं नेक्स क्वेस्चन सर अक्सर माबाप अपने बच्चों के फैसलों को गलत क्यों समझते हैं बच्चे बैठें जब वो फैसले बिल्कुल ठीक ही कुण नहों जुमरात के लेक्चर में इसका जवाब तफसील से बयान की दो सर दूसरा ये कि मेरी शादी होगी या नहीं और होगी तो किस से जिसको मैं चाहता हूँ उससे मुम्किन है इसका जवाब जिस तरह चाहे ई-मेल में शादी वाला जवाब मैं आपको ई-मेल में कर दूँगा क्यों इसके टोटके हैं शादी जिससे आप चाहते हैं उससे हो अगर याद रखें जब वो टेकनीक चाहप करें तो अल्ला से दुआ करें कि अगर ये शक्स मेरे लिए बैतर है तो यह नहीं हो कि अभी महबबत में तो शादी करती बाद में सारी जिंदगी सर पकड़कर रोना पड़े और अक्सर होता है महबबत की शादियां फेल इसी वज़ासे होती है कि शादी से पहले तस्वरे जाना कुछ और होता है शादी के बाद हकीकते बेगम कुछ और निकलती है तो फिर बड़ा मस्ला हो जाता है अच्छा जी इनका ये सवाल है कि बच्चे कभी-कभी मौलवी नहीं हूँ मगर कभी-कभी मैं रश करता हूं जिन घरों में मजभी माहौल होता है बच्पन से बच्चे माबाप का अदब और एतराम करते हैं वो बच्चे अकसर बड़े होके माबाप की बात मांगते है ये मैंने अपनी जिंदगी में देखाया थी तो सिद्रा इक्बाल उसकी वो है सिद्रा लटीप इक्बाल पूछा कि आज जो नया कॉंसर्ट पे बच्चों के साथ दोस्त वाज़ा तो उससे क्या मुड़ा आगा और यही मैं समझाना चाहता हूं कि अगर आप बच्चों के साथ यह रवया रखेंगे तो बच्चे आपकी बात मानेगे दोस्तों से यह मुराद नहीं है कि बच्चे आपको फो ग्रांटिड ले लें कोई खाना पीना मिल रहा है माबाप तो डांटी ले रहें फो ग्रांटिड ले लिया आपकी कोई वैल्यू नहीं होगी दोस्ता ने बच्चों के साथ दोस्ती से मुराद यह है कि दोस्तों में एक चीज बड़ी कॉमन होती है वो होती है कि वो शेयर करते हैं अपनी चीज़े एक दूसरे के साथ दूसरा जिस शक्स के साथ आपके सबसे ची दोस्ती होगी, आप में और उसके अंदर common interest होगी, common likes होगी, जैसे फुटबॉल खिलने वाले आपस में, फुटबॉल देखना पसंद करते हैं, किकेट वाले आपस में, तो जब mutual likes होती हैं, तो ऐसे दो लोग करीब आते हैं, उन् तो पर दोस्ती उन लोगों में बहुत कम देखी जाएगी, जिनके interest जुदा जुदा हो, पूल खिलने वाले होते हैं, जिम खाने, जितने क्लब्स हैं, इसमें आपको एक खास किसम की कौम नजर आएगी, नसल नजर आएगी, तो शाम को पांच बजे से बैठती हैं, रात क यहां बच्चों के साथ दोस्तों की तरह होने से मुराद है, कि आप बच्चे का जो interest हो, वो आप भी अपनाए, उसके interest को अपना interest बना ले, मगर आपका अदब को करें, दूसरे बात है, कि दोस्ती से मुराद है, बच्चा आपसे इतना करीब हो, इतना आप पे वो trust करें, कि वो आपसे हर चीज़ शेयर करें, बच्चे अपने दोस्तों से हर चीज़ शेयर करतें, माँ पाप से इंही करतें, कि माँ डरी होता, डाट पर इए, विकुस हम जड़ करने लगतें अपने बच्चें, जच करने हैं ना या legaliasm जड़ करने ना, हम जड़ करने लगतें ब इसमें अदब का लिहाज होना चाहिए, एतराम माबाप का अपनी जगह होना चाहिए, वो आपको इन्फोर्स करना होता है, छोटी एच से, साथ साल की उमर से पहले वो इन्फोर्स करना होता है, तब आपका बच्चा बढ़ा होके आपकी बात भी मानेगा और अदब भी हैं अभी आप देखें मुक्तलिफ एरियास जो हैं पॉश एरियास हैं महां की रेस्टोरेंट्स में वो जाते हैं कॉफी पीने सैंड्विचीज बर्गर काने आप कोर में और विर्यानी पे लगे में बच्चे को पसंदे बर्गर तो अब मिस मैचिंग हो गई ना और यह मिस मैचिंग आपने खत्म करनी होगी अगर आप कुछ दिनों तक उसकी चॉइस का खाना खाएंगे तो इवेंचिली वो आपकी चॉइस का खाना खाएगा यह होता है पहले किसी और की दुनिया में जाओ उसको अपना बनाओ फिर इसको खैंच कर अपनी दुनिया में ले आओ हम तो बड़ी मारास से करते ही था हम नेक्स सवाब बाद दस मिट आकरी सवाब अभी भी बाकी अब नेक्स टाइम ले जाओंगा असलाव आलेकूं बालकु अनलपी और फोटी में क्या फ़र्टी के बारे में मुझे घलत लगा के हम एक अलग दुनिया में जाते हैं इनसान अलग दुनिया में जाता है क्या यह इसलामी से सही है एक तो मね इस चीज्श से बरात नयुआ है कौन सा इसलामिक है कौन सा नान इसलामिक है कितना आसान दीन है कितना आसान दीन Ms. इस से आसान दीन कोई नहीं है क्रिस्टेनिटी में रोजे कितने लंबे यहूदियों पे कितनी शराय मुसल्मान आजाद है रब ने आजाद कर दिया का जी पांस नमाजे दिन को पढ़ लो और अगर दिल चाहे तो भी पढ़ो ना चाहे तो भी पढ़ो तो भी पढ़ो ना हो तो भी पढ़ो साल में एक दफ़ा 29-30 दिन के रोजे होते हैं वो रख लो गर बीमार हो तो मत रखना सफ़र में हो तो मत रखना ये भी है कि शदीद गर्मी हो तो मत रखो जब सब नहीं है तब रखना इतनी आसानी है जब इतनी आमाउंट तुमारे पास अपनी हो पूरे साल में जमा हो तो उसके उपर धाई परसंद बनना मत दो हज अगर कर सकते हो अफोर्ड और तुमारा अपना पैसा है किसी का करजा सर पे नहीं है किसी को देना लिए तो हज पे जाओ और जिहाद की विशराई थे तो अब इसके अंदर हम क्यों परिशान होते कि इस्लामिक है के नहीं है एक बड़ा मोटा प्रिंसिपल है दीन में रेकी के हमाले से लोग अक्सर इस हवाल पूछते अब मैं क्या करूँ वो इंटरनेट पे पूरा रेकी को सत्यानास कर दिया है हिंदू ने अपने सिंबल के साथ वगरा वगरा आले इमरान में सुरह आले इमरान में आला तला कहता है एक इंसान को बचाया सारे इंसान अच्पी बचा दिया एक को मारा पूरी इंसानियत को मारा को मतलब समझते हो कि जो भी अमल शिफाका हो दवाई हो इंजेक्शन हो किसी के साथ बैठके बात करनी हो किसी को मोटिवेट करना हो किसी को उमीद देना हो अगर आप ने उसको बचा लिया आपने पूरी इंसानित को बचा लिया तो मुझे बताए जब आप एंटीबाटिक खाते हैं इंजेक्शन लेते हैं सीटी स्कैन कराने जाते हैं अल्टरा साउंड आप पूछते हैं ये मशीन इसलामी के के गहर इसलामी के पूछते हैं नहीं पूछते हैं हवाई जहास पे सफर करते हैं कभी पूछा रोके कि हवाई जहास जो है ये इसलामी के के गहर इसला में तो उट और गोड़े पर सफर करते थे यह जहाज तो अंग्रेज उने बनाया मुसल्माने नहीं बनाया वगर आप सफर करते हैं जिस कलम से आप निकाल नामा पर साइन करते ना कभी आप ना सुचा कि यह कलम इसलाम ही कहके नहीं अरे भाई उस कलम के ओपर स्पेरिट होती है अलकॉल होता है रंग में अगर आप करते हैं क्योंकि आपकी नियत नहीं है उससे इस्तेवाल करने है अगर फोट डैमेंशन की पहले तो मैं समझा तो एनलपी है कम्यूनिकेशन स्किल्स कुफ्तुगू करना उसकी जहन में चले जाना उसकी हैन को बदल देना अपनी मर्जी कर नुताबिक यह सारा इस government स्किल्स है और communication पीसी में एक प्रेजेंटेशन दे रहा था तो पाकिस्तान के जो टॉप की कंपनी जो उनके सब हैड़स आए वे तो जब मैं उत्रा स्टेज में से तो मसूद आश्मी था उस वक्त ओरियंट एड़नाइजिंग का उनर वह भी दोस्ते मेरा नीचे उत्रा तो सब जमाओ गए प्रेज है चाई पीते हैं अब इंधे से अक्सर जो हैं किसी ने एम्बीये लंडین से किया है किसी ने युए से क्भिया है अग्सार कॉछी एक शक्स सोचे के मेरा कन्योजद्व में भूल गया का? वो भूल जाएगा कल मैं जा रहा हूँ किसी दे पैसे लेने उसने मना कर दिया था गया है आदी जंग आप वही हार गया ठीक है यह एनल्ग गया कि अपने इंटर्नल डायलोग को अपनी सोच को कैसे चेंज करना अपने आपको अपने माईन में आप क्या देखते हैं उसको चेंज करो अकसर प्रॉब्लम जो नौजवानों का वो लो सेल्फ एस्टीम है पूर सेल्फ इमिज है इज़त के नफस मज़ू है माबाप ने कंपैर किया बच्वन में तू बिकार है तेरे मामे का बिटा देख अच्छे माच्स लेके आता है हर बच्चे का माबाप हर बच्चे के माबाप भी चाते है मेरा बच्चा फर्स्ट आए पचास बच्चे क्लास में हर बच्चा फर्स्ट कैसे आ सकता है नहीं आ सकता है वो प्रेशर बच्चों पे डाला जाता है और लेवल्स, ए लेवल्स में, बैशलर में प्रेशर डाला जाता है, अरे प्रेशर ना डालो, देखो कि वो बच्चे में फित्रती नेच्छल सलायेत किया है, उसको फॉलो करने दो उसको, उसे म्यूजिक अच्छा लगता है उस फील्म में जाओ, आर्टिस्टे तो आट उस से अधा कौन का माता है, नुसरत्तत्य अली खान, मुजिशन्स, कौवाल, सिंगर्स, क्रिकेटर्स, टैनिस के अंदर जब डेविस कप जीता है, उसको आपके हमें कितने पैसे मिलते हैं उसको, मिलियन्स ऑफ डालर्स, वो जो फुटबॉल खेलते हैं बड़े बड़े नाम उनके पांट पास साल के कौन्टरेक्टक इतने मिलियन्स ऑफ जीए होते हैं, आप सोचती सकते हैं, एक पट्टी लगा दिये, कम्पनी ने कहा, बिरी पट्टी लगा, इतने लाग डालर्र होगा, इधर ये पट्टी लगा, इसकी ये पट्टी लगा, कड़वों तो उसमे अभी इन्होंने गाड़ी बनाई एक इसकी मैने देखी दी वीडियो को आप अधिक उबर ने लाया इशाथ को अब ड्राइवर नहीं होगा आपने खाने का ओर दिया पीजे का टक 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 एक गाड़ी आई कोई बंदा नहीं है उस गाड़ी के ऊपर एक चछत के ऊप अपने कोड नमबर डाला अपना दर्वाजा खुला आपका पीजा का प्रेकेट दर्वाजा मों किसी और के गर पेक लिए दॉमीनोस का इसाथ है तो अब हमें यह समझना है कि हमारी इंटरनल कम्यूनिकेशन पर हमने चेंज करना है अच्छा फोड है फोड डैमेंशन कहते हम हम कई कई डैमेंशन में एक्जिस्ट करते हैं आपको नहीं पता तो मैं क्या करूं रात को में अलग डैमेंशन में होते हैं नीम या मलग डैमेंशन में होते हैं जब ऑपरेशन डॉक्र करता है और अनिस्थीजिया में होते हो एक अलग डैमेंशन होता है चलते पर तन कि पारीश ने हर जगा मौझूद है। और तुम काईनात में मौझूद हो। बच्चा था 17-18 साली उमर में मैं समझ नहीं आई कि पूरी काईनात में अंदर कैसे हो सकती है और मैं काईनात में कैसे हो सकता हूँ जब बड़ा हुआ तो पिर समझा आया गया तो समझ में आया कि वाकई जो कुछ इस काईनात में है वो मेरे अंदर मौझूद है तो अब वही स्टफ है जो इधर भी है इधर भी है तो हम दोनों में फर्क नहीं है इड़ा सेम स्टफ फ्रम विछ दिए इंटार यूनिवर्स है विए बड़ा अल्ला सुभानाव टाला तो अगर पानी में भी वही चीज़ है मटी में भी वही चीज़ है तो फिर मेरे मेरे में भी है तो फिर इसका मतलब वो मुझ में है उन में हूँ आग मुझ में भी, पानी मुझ में भी, हवा मुझ में भी, मटी मुझ में भी है और स्पेस भी मुझे में मौझूद है ये पांच बेसिक इंग्रीडियंट से मैटर का माद़े का तो फोर डैमेंशन में हमें एक खास आलम में जाते हैं ये तख्यूलात का एक आलम होता हमारा तस्वरात का आलम होता है और उसमें जाने के बाद हम अपनी जिंदगी में जो गोल्स और अब्जेक्टिवinga उनको हासिर करने के लिए हम अपने जहन के खास तरीके से इस्तेमाल करते हैं जब इस्तेमाल करते हैं तो वू चीज हमारी जिनदगी में हासिल हो जाती है ये फो डैमेज शुरू करने हैं पर बता दूब अगर आपको अपने आपको करनी, हाथ रखे, अगर जहान तकलीफ है, वहान रखे, वरना कहीं पर रख सकते हैं, उसके, एंड़ में बता है। मुझे जया, दिला राफ पर ही रहीं। और उसके बाद जो हमे आपके घर में कोई बिमारे आप हाथ रखें उसके उपर उनके जिसम पर खुली आंग भी रख सकते हैं मन आख से भी कर सकते हैं आपकी दोरान इसके आप दुरूद इपाक पढ़ना चाहिए तो दुरूद इपाक की विर्ट करते रहिए बिसमिल्लाइब रखें य सकते हम आपक्षोफब एफ पर बिसमिल्लाइब झाल य सकते हैं तो कि लुल विए भी रभी माशिए माशी परक प्राव लए़ दो दो अिल्ट कर आपको दो दो किसी एती दो किर व दो प्रूद प्रावब कर सकते हैं य時 करत将ह कर नके दोना कोई तो सिए कर दो करें मैं कर दो叫 झालबस पाल कर दो पसका फब होगा है ओर ठरपकश नाफ चाफशब नाफब इड़िक महाँ एड़िए झाल एड़ एड़िश में। जिली बाफ़िक रष माँ सबस्पार हैं लाफ़िक टो पुर कि एड़िक सैंट कर नाफ़िक हैं यद अपसा नहाँ कि अपस्ट अपस्ट अपस्टाइब डुशके डुषके डुशक इसन अनौस्मेंट करना जी कि अल्म फियल इन फिज लो रहा है कराची में धृटल फृटकर क्नेटल में दुपैर को नमाज कराची में उसके बाद मैं NLP कराची में करने के बाद दो दिन के बाद दुबई चला जाओंगा दुबई में हमारा NLP भी है दुबई में कुंडली शक्ती वाला वर्क्शप शाम को है वो चलेगा रोज पांच से छे से नौ है तीन गंटे का टेली होगा और तीस तारीक से NLP है तीन जिनका बनी माइंड भी है और रेकी भी है तो उरूज से राफ्तर कीजेगा जिनको करना है विसे आपने दिखा लास्ट टाइम मैंने इसलामबाद से टेलीफोन नंबर समझाने के लिए हाथ से इशारा किया तो कुछ दोस्त हमारे बड़े अच्छे तेन वापिस तीन पिर चार आप कलती होगी, 0333, फिर 3, फिर 8, 4, 5, 6, 7, 8, 0333, 3845678, दुबई से वापिस आऊंगा, तो फिर लहोर चला जाऊंगा, इसलिए दोस्तों, जुमेरात को लेक्चर आपको सुनाई देगा, फेस्बुक पर, मगर मेरी आपसे अब मुलाकात, कराची में हाजरीन से रिक्वेस्टे, 13 तो दिसेंबर याद रखेंगे, एक तीन दिसेंबर, एक तीन, एक दो, तेरा बारा, 13 तो मुलाकात होगी, एक तो आपका बहुत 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 शुक्रिया, क्योंकि फिर ये ब्रेक के बाद, ये हो रही थी मैफिल, तो मुझे ये था कि अगर लोग कम आएंगे, तो वो कश्मीरी चायज आए हो, मगर मुझे यकीन है कि आज शायद कम पड़ जाए, एनीवे, तेरा डिसेंबर याद रखीगा, मैं फिल, यहाँ पे आजरी, मगर लेक्चर आपको, लाहोर से भी लाइव होगा, दुबई से भी मैं लाइव करूँगा, दुबई में टाइमिंग थोड़ा, मैं चेंज करन मैं चेंज करना चाहूंगा, क्योंकि यहाँ पे साथ बजे होंगे माँ छे बजे होंगे, पाच बजे मेरी कुंडली शक्ती की क्लास शुरू होगा, तो यह तो आप कहें, तो मैं वहाँ पे रात को आट बजे और यहाँ रात के नौ बजे कर लो इस इतो के, नेक्स बड़ा बड़ा टुकरा लेकर आईये, फूलों का मैंने का, मिठाई तम नहीं खाते, और मिठाई कम से कम खाएं, आईये, इनकी तस्वीर भी ले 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 और इसको मुबारबाद रेकी मास्टर कर रहे होंगे, माशाण बजे होंगे, आईये, यह इनका रेकी मास्टर और झाईये, तो कहें सुबारबाद यह नगो, पता नहीं कहा से पैसे कवायों इस ELDERCTVL है, वो दौलत आपके अपास कभी नहीं आईये, त Lynuld बहुत बरुष्भी है, और अना अना दबर गॉर्ष्यटियर था तेंक यू आबाद रहे शाद रहे पाकिस्तान के लिए दुआ कीजिएगा और मेरी दुआए के परवेदिगार आपको बहें तहाशा खुश्या दें तौफीग दें के खुश्या दूसरों में बाटें पाकिस्तान फाइंद आवाद दुआज़ पाकिस्तान